मंगलमय परिवार के 14 दिसंबर से कोठी मीना बाजार मैदान में श्री रामकथा शुरू होने जा रही है। रविवार को रामकथा की तैयारियों को लेकर जयपुर हाउस के मंगलमय परिवार कार्यालय आयोजन समिति के पदाधिकारियों की एक बैठक बुलाई गई।
चौदह तारीख से बाईस तारीख तक कोठी मीना बाजार में परम पूज्य श्री कौशल जी महाराज जी की जो कथा हो रही है, उसके संबंध में संचालक, संचालन कैसे होगा उसके विषय पे सभी कार्यकारिणियों को जिम्मेदारियां दी जा रही हैं और उसमें सबकी अपने जिम्मेदारियां ग्रहण की हैं सभी लोगों द्वारा और पूर्ण रूप से अपना उसमें जो है भाग ले, पार्ट प्ले करने के लिए अपना पूर्ण सहयोग देने का सभी लोग कार्य कर रहे हैं।
पूज्य संत श्री विजय कौशल जी महाराज जी की श्री राम कथा 14 दिसंबर से 22 दिसंबर होने जा रही है। तो आज एक उसकी कार्यकारिणी हमने मीटिंग रखी है। हमारे अध्यक्ष जी ने सभी को कार्य सौंपा है, किसको क्या काम संभालना है, किसकी क्या जिम्मेदारी है। कलश यात्रा हमारी 13 दिसंबर को चिंतामण महादेव मंदिर से कोठी मीना बाजार चित्रकूट धाम के लिए प्रस्थान करेगी। इसमें सभी माता बहनों से निवेदन है कि सभी अपनी जो साड़ियाँ पहने वो पीले रंग और लाल रंग की पहनकर आएँ। करीब करीब हमारे 2500 से 3000 कलश महिलाएँ लेके निकलेंगी और बहुत अच्छा रूप आएगा हमारा ये कलश यात्रा का।
कथाएँ तो बहुत होती हैं, मैंने अभी कोठी मीना बाजार में कई कथाएँ सुनी हैं, लेकिन जो गुरु हमारे विजय कौशल जी महाराज द्वारा जो अमृत वर्षा होगी, वाकई में अमृत की वर्षा है। मैंने कई बार उनकी कथाएँ सुनी हैं, मैं उनके साथ बाहर गया हूँ। वो सौभाग्यशाली भक्त है या राम भक्त है जिनको विजय कौशल जी गुरुदेव की कथा सुनने का मौका मिल रहा है। मैं agra वासियों से कहूँगा कि इस मौके को वो न चूकें, बस का इंतज़ार न करें कि हमारे यहाँ बस नहीं आई है, लेकिन उनको अगर अमृत वर्षा का लाभ लेना है, उनके एक-एक वाक्य में उनके पूरे जीवन शैली को बदलने की कला है। वो अपने घर को किस तरीके से हम लोगों को बदलना है, सुखी रहना है, इस तरीके की उनकी वाक्यों में, उनकी वाणी में वो कला है कि हम लोग उससे बदल जाते हैं।
मंगलमय परिवार agra में एक बहुत बड़ी संस्था है, उसके द्वारा समय समय पर ऐसे धार्मिक अनुष्ठान किए जाते हैं। उसी कड़ी में एक बड़ा, बहुत बड़ा अनुष्ठान agra के कोठी मीना बाजार, जिसको चित्रकूट में किया जा रहा है, उसकी तैयारी को लेकर लगातार बैठकें चल रही हैं और निश्चित रूप से agra के जनमानस में एक बहुत बड़ा संदेश देने का काम संत विजय कौशल महाराज जी करने वाले हैं।